हेलो दोस्तों कैसे आप सब तो आज हम लोग बनाने जा रहे है पुरी किया जिसके लिए हम लोगों को चाहिए सूजी को बरियां से घी में भून ले उसके बाद मैदा ले ले मैदा को क्रंची बनाने के लिए उसमें रिफाइन एड़ कर ले और रिफाइन को गरम जरूर करे उसके बढ़ उसको आटे पे डाल ते यानिक अमयदा को डाल दे और इसको बरियां से रब करके मिक्स करे उस ते रिफाइन को जब वह पुरा मिक्स हो जाएका तेल आटा में तब उसको गूत ले और याद रहे गूतने से पहले आटा को मुठी बना के दे कि अगर वह धोड़ा इलाची देखे ंए उसको उसके बाद पुड़ी बना लें हमने पुड़ी बना लिया है और पुड़ी पनाने के बाद उसमेशन को पुड़ी में डाले और पूड़ी किया निए अ पुरिक्या रेडी है अब तेल गरम कर ले और इसको फ्राइ कर ले और गोल्डेन ब्रॉन होने तक इसको फ्राइ करें अब पलट दे इसको और देखिया हमारी पुरिक्या या गुजिया भी कह सकते है वो रेडी है बिल्कुल रेडी अब इसे चेक करने के लिए देखिये थुरा साइड से तोर के देखते हैं देखिये कितना क्रंची है फट से टूट गया अब इसे आप आराम से खा सकते हैं चलिए बाई टेक केर गुड नाइट अच्छा लगा तो सब्सक्राइब कर देजेगा प्लीज ट केर